bihar ka mausam ठंडा हो चुका है। पटना से पूर्णिया तक हवाएँ ठंडी हो चुकी है। सिर्फ एक बार की पुरवैया हवा ने चिलचिलाती गर्मी को दूर कर दिया। हालाँकि अभी भी कई जगहों पर लोगों को बारिश का इंतजार है। मौसम विभाग के मुताबिक आज यानी 8 मई से बारिश का दौर भी शुरू हो सकता है। वहीं मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक ये माहौल 11 मई तक बना रह सकता है। बात अगर राजधानी पटना की करें तो तपती गर्मी से हलकान लोगों को रात में काफ़ी राहत मिली है। हालाँकि दोपहर में गर्मी की जगह उमस ने ले ली है। वहीं पटना मौसम विज्ञान केंद्र से जारी अपडेट के मुताबिक पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सारण, सिवान, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, वैशाली, दरभंगा, मधुबनी, वैशाली, समस्तीपुर, अररिया, पूर्णिया, मधेपुरा, सुपौल, किशनगंज, सहरसा और कटिहार में अनेक जगहों पर हल्की से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। इन जिलों में आज यानी 8 और 9 मई तक के लिए ये पूर्वानुमान जारी किया गया है। वहीं पटना, गया, जहानाबाद, नवादा, नालंदा, शेखपुरा, बेगूसराय, लखीसराय, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, औरंगाबाद, अरवल, भभुआ, भागलपुर, जमुई, बांका, मुंगेर, खगड़िया में कुछ जगहों पर आज से लेकर 10 मई तक बारिश के आसार हैं। 11 मई से बारिश का दौर धीमा होगा। इसके बाद 12 मई को पटना, गया, जहानाबाद, नवादा, नालंदा, शेखपुरा, बेगूसराय, लखीसराय, भागलपुर, जमुई, बांका, मुंगेर और खगड़िया को छोड़ बाकी सभी जिलों में एक या दो जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। तो जैसा कि bihar ka mausam ठंडा हो चुका है, पटना से पूर्णिया तक हवाएँ ठंडी हो चुकी है। सिर्फ एक बार की पुरवैया हवा ने चिलचिलाती गर्मी को दूर कर दिया है और लोगों ने राहत की सांस ली है। हालाँकि अभी भी कई जगहों पर लोगों को बारिश का इंतज़ार है। मौसम विभाग के मुताबिक आज यानी 8 मई से बारिश का दौर भी शुरू हो सकता है। वहीं मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक ये माहौल 11 मई तक बना रहेगा। बात अगर राजधानी पटना की करें तो तपती गर्मी से हलकान लोगों को रात में काफ़ी राहत मिली है। हालाँकि दोपहर में गर्मी की जगह उमस ने ले ली है। और वहीं बात करें तो राजधानी पटना के वासियों को गर्मी से काफ़ी राहत मिली है। कल से ही मौसम एकदम सुहावना बना हुआ है और 11 मई तक मौसम विभाग ने इसका अनुमान लगाया है। 11 मई तक लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिलेगी। और कल रात में भी ज़्यादातर देखा गया है कि कई जगहों पर हल्की बारिश हुई है और अभी कई जगहों पर हल्की बारिश नहीं हुई है, जिसको लेकर लोगों को बारिश का इंतज़ार है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.